Manish Kashyap नाम नहीं है, Manish Kashyap एक आंदोलन है। और याद रखिएगा, बिहार की धरती पे ये जूनियर शत्रुघ्न सिन्हा है, जो शत्रुघ्न सिन्हा युवा इस अवस्था में थे। ये जयप्रकाश नारायण और दुष्यंत कुमार दूसरा। दूसरी आप याद रखिएगा, दुष्यंत कुमार ने एक बात कही थी, कौन कहता है आसमां में सुराख नहीं होता, यारो एक पत्थर तो तबीयत से उछालो। तो Manish Kashyap ने पत्थर नहीं खंजर फेंक दिया है। और आपको बताना है, 23 मार्च ऐतिहासिक दिन है, राजगुरु और सुखदेव जी की शहादत का दिन है। भगत सिंह ने भी इसी दिन 23 मार्च को आह्वान किया था, जिस समय पूरे देश में उनके खिलाफत की बात हुई थी। और भगत सिंह ने एक किताब लिखी थी जिसका भी विमोचन 23 मार्च को हुआ था। उस समय का एक पेपर जिसका नाम था प्रताप, उसमें उनका वो छपा था, जिसमें उन्होंने आज़ादी की बात की थी। और आपको सैद्धांतिक रूप से बताना है कि हमारा ग्रुप, हमारा चैनल और हम भी Manish Kashyap के साथ हैं। कभी किसी राजनीतिक दल व किसी भी नेता के साथ कतई नहीं है, किसी के साथ कोई अकीदत नहीं, कोई सजदा नहीं, मगर Manish Kashyap के आंदोलन पे हमारा सजदा है।
नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। Manish Kashyap आज के वक्त में एक ऐसा नाम है जो बिहार में हर तरफ गूंजता नजर आ रहा है। Manish Kashyap की गिरफ्तारी हो चुकी है और Manish Kashyap का दोष सिर्फ इतना है कि बिहार के जंगल राज को उन्होंने एक्सपोज किया, बिहार की जनता के साथ जो नाइंसाफी हो रही थी उसे उन्होंने दिखाया। और अब इसी मुद्दे पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद है वरिष्ठ पत्रकार अजय patrkaar जी। तो सर, मैं आपका स्वागत करती हूँ हमारे चैनल में। सर, इस वक्त जो बहुत अहम मुद्दा है वो है Manish Kashyap से जुड़ा हुआ। तो Manish Kashyap की गिरफ्तारी हो चुकी है। अब ऐसे में ब-, जो है बिहार बंद का आह्वान जो है वो 23 यानी 23 मार्च को किया गया है, इस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, ये जिस तारीख को लिया गया उस दिन सुखदेव जी का और राजगुरु जी का उसी दिन बलिदान दिवस है। और 23 मार्च का एक अलग वो है, 23 मार्च को पूरे दुनिया में 23 मार्च कई क्रांतियों के लिए याद किया जाता। आपको एक चीज़ और बता दें, चेकोस्लोवाकिया की जो क्रांति हुई थी वो भी 23 मार्च को हुई थी। दूसरी जो मंडेला ने जो क्रांति की थी अफ्रीका में, वो भी 23 मार्च को थी। और मंडेला को भी इसी तरह से पकड़ा गया था। उसके बाद पूरी दुनिया ने उनसे माफ़ी मांगी, पूरी हुकूमतों ने मांगी और मंडेला को छोड़ा गया। मंडेला एक आंदोलन हुए और मंडेला को नोबेल मिला और दुनिया में मंडेला का नाम हुआ। सारे लोग उनके खिलाफ के झुके। आज वही पोजीशन Manish Kashyap की है। जो Manish Kashyap नाम नहीं है, Manish Kashyap एक आंदोलन है। और याद रखिएगा, बिहार की धरती पे ये जूनियर शत्रुघ्न सिन्हा है, जो शत्रुघ्न सिन्हा युवा इस अवस्था में थे। ये जयप्रकाश नारायण और दुष्यंत कुमार दूसरा। दूसरी आप याद रखिएगा, दुष्यंत कुमार ने एक बात कही थी, कौन कहता है आसमां में सुराख नहीं होता, यारो एक पत्थर तो तबीयत से उछालो। तो Manish Kashyap ने पत्थर नहीं खंजर फेंक दिया है।
और याद रखिएगा उससे सारे शीशे टूटेंगे। दूसरी आपको बताना है कि ये एक बहुत बुरा करने जा रहे हैं। इन्होंने बिहार में चौदह और तमिलनाडु में तेरह मुकदमे दायर किए हैं। याद रखिएगा 6.5 मिलियन उसकी वो है, लगभग पैंसठ लाख सब्सक्राइबर हैं, जो कि हिंदुस्तान में एक बहुत बड़ी उस पे हैं। दूसरी आपको बताना है कि मोतीहारी में और दिल्ली काठमांडू मार्ग पे कल भीगते पानी पे दिल्ली के पालका बाज़ार पे और कल बॉम्बे में स्क्वायर पे तमाम जगह, कलकत्ता में कलकत्ता में विक्टोरिया के सामने तमाम स्थानों पे और मध्य प्रदेश में, यूपी में उनके समर्थन में कल और आज वो हुए धरने प्रदर्शन। पूरे बिहार में हर कॉलेज में फोर्स लगा दिया गया, हर कॉलेज से लगातार थाने और वहाँ के सभी मंत्री लगातार लगे हैं और हर थाने को बोल दिया गया जहाँ भी उनका पुतला फूका गया वो थानेदार सस्पेंड होगा और बहुत सख्त आदेश हुए। उसके बावजूद भी जगह जगह पुतले फूके जा रहे हैं, न्यूज़ दबाई जा रही, लोगों की उंगलियाँ तोड़ी जा रही, लोग थाने मारे जा रहे हैं।
तो ऐसे में अजय जी, मेरा एक और सवाल है और ये सवाल ये है कि आखिर इनकी गिरफ्तारी यानी Manish Kashyap की गिरफ्तारी के पीछे का कारण क्या है? क्योंकि तमिलनाडु वाले मामला जो है उसे लेकर ये कहा जा रहा है कि उसे लेकर तो नीतीश कुमार ने भी ट्वीट किया था, उसे लेकर पप्पू यादव ने भी ट्वीट किया था, सबने कहा कि तमिलनाडु में ये चीज़ें हो रही है, उन्हें सुरक्षा देना पड़ेगा, उसके बारे में आप देखिए, हम जाएंगे, हम उनसे बात करेंगे, उनके परिवार से मिलेंगे। तो जब लिखा सभी ने, सभी ने इसके बारे में जो है इस चीज़ को आगे बढ़ाने में साथ दिया है, तो सिर्फ गिरफ्तारी Manish Kashyap की क्यों हो रही है, ये बड़ा सवाल है।
देखिए, आपको एक ताजुब की बता दें, सत्य ये है कि लगभग सभी प्रेसों में, सभी चैनलों में, लगभग 600 यूट्यूब्स में उसकी खबर आई, Manish Kashyap के यहाँ भी आई। मैं सिर्फ Manish Kashyap को किया जा रहा, उसकी वजह मैं बतला रहा हूँ। ये कोशिश आज से नहीं हो रही, बहुत पहले से। वहाँ के पूरे मंत्रिमंडल ने एक बैठक बुला करके कैबिनेट की बैठक में चुपचाप ये भी निर्णय हुआ, वन विभाग के कर्मचारियों को उकसाया गया कि आप उनके खिलाफ वो करें, चूँकि वन विभाग में घोटाला इन्होंने पकड़ाया था। Manish Kashyap ने वहाँ कई कुएं बनवाए, कई छात्र और छात्राओं को मदद की और व्यक्तिगत रूप से Manish Kashyap का पूरा पूरा ग्रुप मदद कर रहा था। वो सीधे सत्ता से टकरा गए। याद रखिएगा, सत्ता को चुनौती देना या सत्ता जब ये देख लेती, इतिहास आप उठा के देख लीजिए, जब भी सत्ता के कोई अगेंस्ट में आता है तो उसको कुचल दिया जाता है। ये पूरी बिहार सरकार और मंत्रिमंडल, जिसमें लालू और नीतीश दोनों लोग उसको कुचलने में लगे हुए हैं, मगर सफल नहीं हो पाएंगे। इस समय जो स्थिति है दुखद ये है कि वहाँ पे चौदह मुकदमे बिहार में, वहाँ तेरह मुकदमे। अभी कल उनकी बाईस तारीख को वो रिमांड ख़त्म होगी, उसके बाद ये लेंगे, फिर वहाँ से तमिलनाडु ले जाएंगे, फिर बिहार की गवर्नमेंट लाएंगे। उसकी ज़िंदगी पूरी बर्बाद करने का निर्णय इन्होंने कर लिया है। और अगर ये बचाना है तो हिंदुस्तान की जनता मानवाधिकार और मीडिया उसको आगे आना पड़ेगा। 25 जून 1975 से ज़्यादा बुरी हालत मीडिया की आज बिहार में हो गई है, इसलिए सेंट्रल दिल्ली में उनके उसके खिलाफ मुकदमा चले, जो भी हो सारे मुकदमे दिल्ली पे ट्रांसफ़र हो जाएं, सीबीआई जांच हो। ताजुब की बात है, सीबीआई जांच की मांग अभी तक नहीं हुई। आज चाहिए बड़े बैरिस्टर जो उसके बचाव पे उतने, कोई भी नहीं आया। लोग बातें कर रहे हैं मगर एक सच दबाया जा रहा है। अब याद रखना, सच को जितना दबाया जाता उतना ही बड़ा विस्फोट होता।
तो अजय patrkaar जी, एक और जो सवाल है वो ये है कि जनता जो है वो लगातार, जनता कहिए या कहिए कि Manish Kashyap के जो समर्थक है वो लगातार एक जो आपको बता दें कि आशंका जता रहे हैं और ये बता रहे हैं कि फेक वीडियो या फिर तमिलनाडु का मामला कश्यप की गिरफ्तारी का कारण नहीं है, बल्कि कश्यप की गिरफ्तारी का कारण ये है कि उन्होंने कुछ दिन पहले ये कहा था कि वो tejashwi yadav को मुख्यमंत्री नहीं बनने देंगे और उन्होंने ये भी कहा था कि अगर वो जेल जाते हैं, जो कि उन्हें पता था, उनके वीडियो से समझ आ रहा था कि अगर वो जेल जाते हैं तो जेल से निकलने के 180 दिन में वो तेजस्वी की सरकार गिरा देंगे। इस पर क्या कहेंगे आप?
देखिए, हम आपको बता रहे हैं, हकीकत ये है कि एक सहमत हुई गई थी कि नीतीश कुमार ने खुद स्वीकारा था कि अभी हम बन जाने का एकदम से आपको बना देंगे तो हमारे एमएलए बीजेपी के साथ चले जाएंगे। तो लालू जी ने और राबड़ी देवी ने खुद कहा था। और आपको बता देना है कि इनके उसमें एक बार राबड़ी देवी थे तो जब नीतीश कुमार की बात चली थी तो उसमें गाना गाया गया था, नाना करके प्यार तुम्हें से हम कर बैठे, करना था इनकार, इंतज़ार हम कर बैठे। ये गाना गाया था तो लालू के उसमें ये हुआ था कि जनता दल यू से कोई गठबंधन ना किया जाए, ये राजद के नेताओं ने कहा था। बाद में क्या हुआ कि लालू ने और उनकी आपस में सहमत हुई कि पहले नीतीश कुमार बन जाए उसके बाद ये बने, और इनका बनना निश्चित था जून के बाद कि अब आधे आधे इनको उसमें 22 तक रहना था। इन्हीं के विधायक राजद और जदयू गठबंधन के, और जिनका नाम है सुधाकर सिंह और कार्तिकेय सिंह, इन्होंने अभी नीतीश के लिए बड़े वैसे शब्द कहे थे, उनको बेताल बोला, भिखमंगा बोला और तमाम ऐसे शब्द बोले जो ओपन उन्होंने बोले। और उनका भी यही कहना था कि ये नीतीश कुमार जो हैं खाली नहीं करेंगे, और वास्तव में नीतीश कुमार की ये चाल है। और उन्होंने क्या किया, उसको लालू के लड़के को फंसा दिया, अब इनको ये करके उनको लड़ा दिया। और मेन ये जो लड़ाई कराई जा रही है ये लालू के लड़के और इनके बीच में कराया गया। दूसरी आपको बता रहे हैं, बिहार के जनता दल यू और राजद की आज मीटिंग हुई है दिल्ली में भी, सारे कॉलेजों में ये पता लगाया जा रहा है जद का और राजद का एक एक कार्यकर्ता Manish Kashyap के खिलाफ उतर आया। हर थाने में ये जांच हो रही है, हर थाने में पुलिस सक्रिय है, कहीं से कोई जुलूस या कोई वो नहीं निकाला जाए। मगर Manish Kashyap एक इतिहास होगा और एक तारीख में बहुत मजबूत हस्ताक्षर होगा।
ऐसे में आ, सर एक जो सवाल है, आखिरी जो सवाल है वो ये है कि 23 मार्च का जो दिन है वो काफ़ी अहम बताया जा रहा है। Manish Kashyap के समर्थक जो है अभी हाल फिलहाल में जिस तरीके से नीतीश मुर्दाबाद और तेजस्वी मुर्दाबाद के नारे लगा रहे थे, और ऐसे में सवाल यह है कि 23 मार्च क्या आपको लगता है कि एक सफल बिहार बंद के तौर पर जो आह्वान किया जा रहा है ये सफल होगा? किस तरीके से रिएक्शन मिलने की उम्मीद है?
निश्चित तौर पे होगा, उसकी वजह मैं बता रहा हूँ। 23 मार्च को जयप्रकाश नारायण जी ने एक रैली की थी बिहार में, जब अब्दुल गफूर चीफ मिनिस्टर थे, इंदिरा गांधी प्राइम मिनिस्टर थी। उस रैली पे उन्होंने कहा था कि जवानों, इनको आम जनता को जो जनता के हित की बात कर रहे हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं, धरने, इन पे लाठियां कम चलाओ, इनको कम मारो, ये भी तुम्हारे भाई हैं। उन्होंने कहा था। इंदिरा जी को इतना दुख हुआ था, इंदिरा जी उसी दिन से चिंतित हो गई थी। और उन्होंने आरोप ये लगाया था कि उन्होंने जो ये वर्ड कहे आर्मी आर्मी के लिए नहीं कहा था, उन्होंने पुलिस के लिए कहा था। और उस समय क्या हुआ, आसपास जितनी पुलिस थी उन लोगों ने रैली से जाते हुए लोगों को शांति से जाने दिया था और कई अधिकारियों ने सर झुका लिए थे और उनके आंसू आ गए थे कि मतलब वो इन बच्चों को नहीं मारना चाहते थे। और उसमें कुछ पुलिस वालों ने स्पष्ट रूप से पुलिस के अधिकारियों ने कहा था कि बच्चों को मैं नहीं मान। इंदिरा जी को बहुत बुरा लगा था। इंदिरा गांधी ने 25 मार्च के बाद उसी बात से चिंतित हुए 25 जून को इमरजेंसी लगा दी और इंदिरा गांधी का इतिहास सन 1977 के इलेक्शन में मिट गया। इंदिरा गांधी बुरी तरीके से हार गई, उनका लड़का हार गया, संजय गांधी अमेठी से हार गया और रायबरेली से हार गया। बिहार से उनको एक भी सीट नहीं मिली और यूपी से भी एक भी सीट नहीं मिली। ये बिल्कुल वही पोजीशन याद रखिएगा, 23 मार्च बिहार के लिए बहुत भाग्यशाली है। लोकतंत्र की जननी है वैशाली और सबसे ज़्यादा उन्होंने किया है। अगर जयप्रकाश नारायण ना होते तो आज ये पोजीशन ना होती। जयप्रकाश नारायण और सरदार पटेल की वजह 23 मार्च बिहार की धरती के लिए बहुत बड़ा है। और याद रखिएगा, अब्दुल गफूर को भी 23 मार्च को ही घेर लिया गया था, जब अब्दुल बखूर अब्दुल गफूर ने माफ़ी मांगी थी। और आपको बताना है, 23 मार्च ऐतिहासिक दिन है, राजगुरु और सुखदेव जी की शहादत का दिन है। भगत सिंह ने भी इसी दिन 23 मार्च को आह्वान किया था, जिस समय पूरे देश में उनके खिलाफत की बात हुई थी। और भगत सिंह ने एक किताब लिखी थी जिसका भी विमोचन 23 मार्च को हुआ था। उस समय का एक पेपर जिसका नाम था प्रताप, उसमें उनका वो छपा था, जिसमें उन्होंने आज़ादी की बात की थी। और आपको सैद्धांतिक रूप से बताना है कि हमारा ग्रुप, हमारा चैनल और हम भी Manish Kashyap के साथ हैं। कभी किसी राजनीतिक दल व किसी भी नेता के साथ कतई नहीं है, किसी के साथ कोई अकीदत नहीं, कोई सजदा नहीं, मगर Manish Kashyap के आंदोलन पे हमारा सजदा है।
तो जैसे कि आपने सुना कि अजय patrkaar जी का कहना है कि 23 मार्च जो डेट चुना गया है Manish Kashyap के लिए, जो बिहार बंद का आह्वान किया गया है, एक सक्सेसफुल आह्वान हो सकता है। कारण यही है कि इसके काफ़ी सिग्निफिकेंस है। 23 मार्च का अपना भी एक इतिहास रहा है और ये दिन भी काफ़ी अहम है। अब ऐसे में ये देखना दिलचस्प होगा कि 23 मार्च को जो बिहार बंद का आह्वान किया गया है ये किस हद तक सक्सेसफुल रहता है और उस दिन और क्या कुछ बिहार में देखने के लिए मिलता है। तब तक के लिए इस पूरे मामले पर आपकी जो राय हो कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके जरूर साझा करें। धन्यवाद।